ਮਾਲੀ ਸਾਵਰੀਆ ਜੀ ਨੇ ਆਪਣਾ ਨਜ਼ਰੀਆ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖਿਆ। ਮੈਂ ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਾਂ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਪਛੜ ਕੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਬਿਨਾਂ ਹੋਰ ਸਮਾਂ ਲਿਆ Anil Chamadiya ਜੀ ਸੀਨੀਅਰ ਪੱਤਰਕਾਰ ਨੇ, ਸੰਚਾਲਕ ਨੇ ਮੀਡੀਆ ਸਟੱਡੀਜ਼ ਗਰੁੱਪ ਦੇ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵਿਸ਼ਾ ਹੈ The Concept of Nationalism of News Media in India, Bharatiya media ਦਾ ਰਾਸ਼ਟਰਵਾਦ ਦਾ ਸੰਕਲਪ। ਇਹਦੇ ਉੱਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਰੱਖਣੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੱਦਾ ਦਿੰਦਾ ਕਿ ਉਹ ਮੰਚ ਤੇ ਆ ਕੇ ਸਰੋਤਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਸਾਂਝੇ ਕਰਨ।
साथियों, अपनी बात शुरू करने से पहले एक दो बातें मैं और कहना चाहता था। पहली बात तो ये कि ये इतना बड़ा विषय है और ख़ास तौर से इंटरटेनमेंट इंटरटेनमेंट इतना बड़ा विषय है और इसका इतना गहरा डीप प्रभाव है, गहरा प्रभाव है जो दिमागों में घुसता है लेकिन घुसते हुए दिखता भी नहीं है। वो इस तरह का प्रभाव होता है उसका। आपको मालूम भी नहीं होता है कि आप जिस बात पर हंस रहे हैं वो हंसने की बात नहीं है, लेकिन आप हंसते रहते हैं। आपको इस तरह से सजना है ये आपको पता नहीं है, लेकिन आपके भीतर एक दबाव होता है कि हमको इसी तरह से सजना है और दिखना है। मैं इसलिए ये बात कह रहा हूं कि हम लोग बहुत सारी बातें जो विषय तय करते हैं तो हम लोग एक तरह के एक तरह से जो विषय पहले से समाज में चल रहे होते हैं, बातचीत करने के जो तौर तरीके चल रहे होते हैं, हम उसके प्रभाव में होते हैं। हम पर खुद पर जो हम लोग विषय तय कर रहे हैं ना, इस विषय को समझने के लिए, इस विषय को ही जो इस तरह से बनाया गया है ना, इंटरटेनमेंट और न्यूज मीडिया, ये हमने नहीं बनाया, कोई पहले से करता आ रहा है और हमने उसको आपके सामने रख दिया। मैं इसलिए बात कहता हूं कि जब आप कोई विषय तय करें तो आप जिस चीज़ को तोड़ना चाहते हैं आप उस हिसाब से फिर विषय को तय करें। इंटरटेनमेंट अपने आप में एक इतना बड़ा विषय है कि अगर आप दिन भर बात करेंगे तब भी बात पूरी नहीं होगी। और ये बड़ी अजीब सी बात होगी कि फिल्मों पर बात करते करते मैं अब न्यूज़ पर बात करूं, ये थोड़ा सा ऑड होगा, लेकिन चूंकि आपने विषय तय कर रखा है तो वो मुझे बात कहनी है। लेकिन भविष्य के लिए मैं कह रहा था कि आप सब्जेक्ट्स को तोड़िए, उसके उसकी बारीकियों को अगर समझना है तो बारीकियों को समझने के लिए आपको जो सब्जेक्ट का एक पहले से जो फ्रेम चला रहा है उसको ब्रेक कीजिए।
जैसे पहले हमने देखा ये कि एक बार मैं किसी जनवादी लेखक संघ के कार्यक्रम में गया तो उनका एक Seminar था, और ये बात मैं जानबूझकर अपने विषय से हट के बता रहा हूं कि ये भविष्य के लिए हमारे लिए ज़रूरी है। तो उसने विषय तय कर रखा था कि दलित, महिला, अल्पसंख्यक, आदिवासी। पहले के आप देखिएगा जितने भी जितने भी तरह के प्रोग्राम होते थे सारे कमजोर, जिसको मानते हैं हम, महिला, अल्पसंख्यक, दलित, आदिवासी, सबको एक जगह रखकर और एक सेशन में बात निपटा दिया। तो मैंने कहा कि आप ये बताइए कि क्या हम केवल और केवल महिला पर बात एक सेशन में क्यों नहीं करेंगे, केवल दलित पर आप एक सेशन में बात क्यों नहीं करेंगे, अल्पसंख्यक पर क्यों नहीं एक सेशन में बात करेंगे? आप इन सबको जो कमजोर लोग हैं जिसमें सबसे ज्यादा जरूरी है बात करना, उसको आप निपटाना क्यों चाहते हैं एक ही जगह रखकर? तो ये बात लगी उस दिन। फिर मैंने देखा कि अलग अलग विषयों पर फिर बात करने की ज़रूरत वहाँ महसूस हुई कि ब्रेक किया जाए। इसीलिए एंटरटेनमेंट पे बात कर जब कर रहे थे हम, तो मुझे लगता है कि हमको एंटरटेनमेंट के जितने सारे जितने सारे तरीके हैं, तौर तरीके हैं, उन पर हमको बातचीत करनी चाहिए थी तो अच्छा होता। और मैं दो बातें इसमें कह दूं कि एक तो कि माली ने अपना जो प्रेजेंटेशन दिया, इसमें एक बात इसके बारे में बताना मैं ज़रूरी समझता हूं, जो बारीकियों की मैं बात कर रहा था, कि इसने उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद से जिन गानों को आप भी गुनगुनाते होंगे, हो सकता है, मैं ये नहीं कहता गुनगुनाते हैं, हो सकता है कि अनचाहे गुनगुनाते होंगे, संदेशा आया है, ये नहीं एक बॉर्डर फिल्म का गाना है, या जैसे मान लीजिए हम मेरे देश की धरती सोना उगले उगले हीरे मोती, ये सब कहते हैं हम लोग राष्ट्रीय राष्ट्रभक्ति के गीत जो फिल्मों के जरिए हमारे बीच में, हमारे दिमाग में घुसी हुई है, उन सभी फिल्मों की गीतों पर इन्होंने काम किया है। और इन्होंने इतनी बारीकी से काम किया है जिसमें ये बताया है कि कैसे ये जो जिसमें ये राष्ट्रवाद है, वो राष्ट्रवाद कैसे एक खास तरह का राष्ट्रवाद, जिसको आप एक कह लीजिए कि एक खास तरह का जो वर्चस्व, जो डोमिनेट डोमिनेंस का जो पावर है, जिसको हम लोग भारतीय सोसाइटी के लिए इंडियन सोसाइटी में हिंदुत्व के नाम से जानते हैं, कैसे उसकी बात को वो फैलाता है, कैसे उसकी बात को वो प्रोजेक्ट करता है, कैसे वो एक कॉमनल पूरी बात को फ्रेम करता है एक नेशनलिज्म के साथ। इसने ये काम आ, किया था, जो शायद ये विषय नहीं था इसीलिए इस पर बात आ, उन्होंने नहीं की, लेकिन इनकी किताब उपलब्ध है, जो इन्होंने जो रिसर्च किया है इस विषय पर, उसकी चार पांच कॉपी हम लोगों ने छापी है, ये चार पांच कॉपी हम लोग लाए हैं, तो आप लोग उसको देख लीजिएगा। दूसरी बात, लास्ट बात इस संबंध में, फिर अपनी बात मैं शुरू करूंगा।
फिल्मों को देखने, फिल्मों की प्रस्तुति बहुत महत्वपूर्ण होती है कि कैसे आप फिल्मों को पेश कर रहे हैं। दो फिल्में हैं, एक फिल्म में आप लोगों ने देखा होगा पान सिंह तोमर, और एक फिल्म है कहानी। कहानी फिल्म में जो कहानी फिल्म विद्या बालन की फिल्म है, विद्या बालन जब ये फिल्म खत्म होती है तो उसमें एक आतंकवादी को बताया गया है कि एक आतंकवादी है, और उस आतंकवादी के बारे में बात की गई है पूरे फिल्म में कि आतंकवाद कैसे फैला रहा है। और आपका मन करता है, गुस्सा आता है, अब विद्या बालन वो करती है कि उस आतंकवादी को मार देती है। लेकिन उसकी एक खास बात है उस फिल्म की कि उसमें आतंकवादी के बैकग्राउंड के बारे में कुछ नहीं बताया जाता है कि आतंकवादी कहाँ से आया, क्यों आया, किन स्थितियों में आया, ये बात नहीं की जाती है। दूसरी फिल्म आई थी पान सिंह तोमर। पान सिंह तोमर की फिल्म में जो जो व्यक्ति जिस जो वो बगावत करता है, हिंसा करने लगता है, बंदूक उठा लेता है, तो पूरा ऑडियंस जो है वो पान सिंह तोमर के साथ होता है, क्योंकि पान सिंह तोमर के बारे में जो फिल्म है वो उसके पूरे बचपन से लेके कि वो कैसे पला बढ़ा और किन स्थितियों में उसने हथियार उठाया, इसकी बात उस फिल्म में की गई है। तो पान सिंह तोमर के साथ आपकी सहानुभूति हो जाती है, आपकी भावना उसकी तरफ चली जाती है। कहानी में उस आतंकवादी के बारे में जिसको केवल और केवल आप आतंकवादी कहते हैं, कुछ नहीं बताया जाता है और आप जो हैं उसको उसके खिलाफ खड़े हो जाते हैं। ये फिल्में इतने बारीक तरीके से सारा काम करती हैं और ये फिल्में ही नहीं करती हैं। अब अब मैं अपने विषय पर आता हूँ। यही बात न्यूज करता है, न्यूज भी यही बात करती है। तो अब न्यूज के बारे में हम लोगों को दो तीन बातें जो समझनी है। पहली बात तो ये कि ये राष्ट्रवाद का जो निर्माण है वो कैसे करता है, नेशनलिज्म की जो सामग्री है, जो मैटर है, वो कैसे फ्रेम करता है। केवल राष्ट्रवाद राष्ट्रवाद तो नहीं चिल्लाता है, वो कैसे फ्रेम करता है। तो जैसे मान लीजिए कि पहली बात तो मैं ये कहूंगा कि देखिए उसके लेयर्स होते हैं, सतहें होती हैं, उस सतह तैयार करनी पड़ती है। जैसे पहले आप लोगों ने सुना होगा, जो थोड़े से मेरी उम्र के हैं या मुझसे बड़े हैं, पहले प्राइम टाइम में जो आता था वो धार्मिक, धार्मिक का मतलब हिंदू, हिंदुत्व जो मैथोलॉजी जो है उससे जुड़ी हुई चीज है। धार्मिक का मतलब कोई और दूसरा धर्म नहीं, जो डोमिनेट करता है हमारी सोसाइटी को, उस धर्म की चीजों का चीजों पर आधारित कार्यक्रम, वो प्राइम टाइम होता था जिसमें हम लोग रामायण देखते थे, रामायण आता था या जो भी बहुत सारे कार्यक्रम आते थे, उस समय फिजा चला। अब वो प्राइम टाइम जो है अब किस बात के लिए हो रहा है? अब नेशनलिज्म के लिए हो रहा है, राष्ट्रवाद के लिए हो रहा है। वो प्राइम टाइम जो पहले तैयार हुआ नब्बे के आसपास, आज दो हज़ार सोलह में वो प्राइम टाइम कहाँ आ गया? राष्ट्रवाद। यानी कि जो राष्ट्रवाद आज हम जिसकी बात कर रहे हैं वो कोई राष्ट्रवाद कोई अचानक से नहीं हुआ है, उसकी सतहें तैयार की जाती रही हैं और आज बहुत खुले रूप में, बहुत ही आक्रामक तरीके से, जिसको हमलावर कहते हैं, वो आपके सामने है। यानी आपको क्या करना है क्या नहीं करना है, ये सारी बातें अब वो राष्ट्रवाद करने लगा। तो इसकी एक सतह होती है। तो आज इसी तरह से आज उसकी सामग्री क्या है, आज उसका मैटर क्या है, आज किस तरह से वो राष्ट्रवाद की बात करता है। और राष्ट्रवाद की जो बात करता है वो जगह जगह पर करता है, मतलब जगह जगह के हिसाब से करता है। जैसे मान लीजिए कि छत्तीसगढ़ में छत्तीसगढ़ में राष्ट्रवाद का क्या क्या उसका एक नाम है, उसका क्या नाम है, उसकी क्या विषय है उसका राष्ट्रवाद। वहां तो कोई मान लीजिए अल्पसंख्यक नहीं है, तो वहां क्या विषय है? वहां विषय है विकास। वहां के लिए विषय है विकास। यानी कि छत्तीसगढ़ में अगर कोई बात आप कहेंगे तो ये कहा जाएगा कि आप राष्ट्र के समर्थक हैं या राष्ट्र के विरोधी हैं, दो ही बात कही जाएगी। और राष्ट्र के समर्थक आप तब कहे जाएंगे जब आप वहां पर जो लोग वहां पर जमीन के नीचे जो तमाम तरह की चीजें, जो मिनरल्स हैं, जो जो खदान के खदान के रूप में है, उनको जो निकालने देगा वो है देशभक्त, राष्ट्रभक्त। देशभक्त नहीं, राष्ट्रभक्त। देशभक्त तो पुरानी बात होगी, पुराना भा, पुरानी भाषा हो गई। राष्ट्रभक्त, राष्ट्रभक्त वो राष्ट्रभक्त होगा। और जो नहीं निकालने देगा वो कहेगा नहीं साहब, यहां पर ये नियम है, कानून है, आप जो है इस तरह से नहीं निकाल सकते, ये हमारे जमीन के नीचे है, हमारे पैरों के नीचे है, आप इस तरह से नहीं कर सकते। हमारा एक कॉन्स्टिट्यूशन बना था, संविधान एक हमने बनाया था, हमने कानून बनाया है, देखिए संविधान ये बात कहता है। आप किताब लेके उनको दिखाएंगे, कहेगा यार इसको रख, अभी तो बात कर, तू राष्ट्र का विकास चाहता है कि नहीं? राष्ट्र नहीं विकास चाहता है, तू है राष्ट्रद्रोही। राष्ट्रभक्त ये है। ठीक उसी तरह से आप देखिएगा कि उसको पूरे देश में उसके अलग अलग विषय बने हुए हैं।
और कुछ विषय ऐसे हैं जो विषय सबके लिए हैं, उसमें राष्ट्रवाद किस तरह, जैसे मान लीजिए क्रिकेट, क्रिकेट जो है राष्ट्रवाद की एक सामग्री है। क्रिकेट के जरिए एक राष्ट्रवाद होता है, एक यूनिफॉर्मिटी पूरे देश में एक तरह का राष्ट्रवाद पैदा होगा। अब वो एक बहुत छोटी छोटी बातें मैं नहीं करूंगा इसलिए कि मेरे पास तो वक्त नहीं है, चालीस मिनट में चार घंटे की बात अगर करनी होगी तो नहीं हो पाएगी। तो वो आप छोटी छोटी बातें कि आप क्रिकेट में किस तरह से बदलाव आया है। आज एक खास तरह का क्रिकेट, क्रिकेट के दृश्य देखिए आप, क्रिकेट के पहनावे देखिए, क्रिकेट के बीच जो नारे लग रहे हैं वो देखिए, उन तमाम बातों को एक तरह से पिछले बीस पच्चीस तीस साल में क्या बदलाव आया अगर उसको आप देखिएगा तो आपको पता चल जाएगा कि ये क्रिकेट जो है कैसे एक खास तरह के राष्ट्रवाद को निर्मित करता और कैसे जो आपका ये जो न्यूज मीडिया है, न्यूज मीडिया का मतलब क्या हुआ, जो टेलीविजन है, एक्चुअली में देखिए न्यूज मीडिया है नहीं। जैसे टाइम्स ऑफ इंडिया में केवल खबरें नहीं होती हैं, जैसे जी टी जी न्यूज में केवल खबरें नहीं होती हैं, ये टाइम्स now में केवल खबरें नहीं होती हैं। खबरें आप देना कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वो खबरें नहीं होती है, वो पूरी पैकेजिंग होती है, उसमें सब कुछ होता है। हम लोग लेकिन उसको उसकी पहचान करते हैं कि ये न्यूज मीडिया है, ये खबर दे रहा। तो आप ये देखिएगा कि वो एक वो किस तरह से क्रिकेट को कैसे प्रमोट कर रहा है, कैसे उसका एक रिश्ता बना हुआ है, और वो रिश्ता एक वो राष्ट्रवाद की जो बड़ी बड़ा वो है, जो हम एक कहिए विचार है और एक कहिए नक्शा है हमारे सामने एक राष्ट्रवाद का, उस राष्ट्रवाद के नक्शे का के अनुसार ही वो काम करता है। फिर दूसरा क्या है, सिनेमा, जिसकी बात आप कर रहे हैं, सिनेमा एक खास तरह का राष्ट्रवाद फॉर्म करेगा। अभी आप देखिए दो हज़ार एक के बाद जितनी फिल्में आई हैं, दो हज़ार एक के बाद नहीं, दो हज़ार दो, दो हज़ार तीन के बाद, आप खास तरह का एक ए, ए, ये आप पाएंगे कि एक सोसाइटी में किस तरह से जो ए, जो लोग जो लोग विरोध करने वाले हैं, प्रतिरोध करने वाले हैं, जो तरह तरह से अपनी बातों को कहना चाहते हैं, वो कैसे एक एक ब्रैकेट में, केवल सिंगल एक ब्रैकेट में अब वो आ गए हैं, वो है आतंकवादी। वो सिंगल ब्रैकेट में आ गए हैं। और वो आतंकवादी मतलब दो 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 शब्द हैं उसके लिए, आतंकवादी और राष्ट्रद्रोही। राष्ट्रद्रोही है तो आतंकवादी है, आतंकवादी है तो राष्ट्रद्रोही है। ये एक तरह से अब वो बनाने की कोशिश अभी ये की जा रही सिनेमा। फिर उसके बाद मिलिट्री, सेना। सेना के बारे में आज की तारीख में तो आप एक शब्द नहीं बोल सकते।
सेना कोई गलत बात भी करती है, सेना में समाज के लोग ही रहते हैं, कोई बात ऐसी हो सकती है। आप एक सैन्य जो पूरा जो मिलिट्राइजेशन का जो का जो पूरा प्रोसेस है उसको एक उसकी सामग्री है, उसका मैटर है। और मैं इसी बात में आपको ये बात कह दूं, आज की तारीख में ये बात कहना मैं समझता हूं कि पूरी पॉलिटिक्स में पूरी पॉलिटिक्स में जिस तरह से एक आइडियोलॉजिकली मिलिट्राइजेशन एक्सेप्टेबल हो चुका है हमारी पॉलिटिक्स में, ये बात हमको बहुत गौर करके समझने की जरूरत है कि पूरी जो हमारी पॉलिटिक्स है, पूरी हमारी पॉलिटिक्स का मतलब जो इंडियन पॉलिटिक्स है, जिसको हम पार्लियामेंट्री पॉलिटिक्स कहते हैं, उसमें मिलिट्राइजेशन एज आइडियोलॉजी वो एक्सेप्ट हो चुकी है, वो उसी के जरिए अब काम हो रहा है। अब वो एक शेप ले रही है, प्रैक्टिकली वो शेप दिया जा रहा है उसको, लेकिन आइडियोलॉजिकली वो आ चुकी है बात। ये बात मैं खास तौर से आपके बीच में कहना चाहता हूं। फिर उसके बाद जैसे मैंने आपको कहा कि विकास, फिर उसके बाद शहर, शहर जिसमें आप कह रहे हैं स्मार्ट सिटी। स्मार्ट सिटी जैसे मान लीजिए आपने ये शहर बनाया, तो ये शहर जब बनाया तो आपने कैसे बनाया होगा? और आज जो स्मार्ट सिटी अगर बनती है और जो उसकी परिकल्पना है, वो परिकल्पना क्या है, वो क्या परिकल्पना जो उसको बनाने की जो पूरी योजना है, क्या वो जो राष्ट्रवाद आपके दिमाग का है, जो आपने उसकी पूरी परियोजना बना रखी, क्या उससे कोई अलग है? नहीं, उससे अलग नहीं है। तो उसकी एक सामग्री है। फिर तीन चीजें और महत्वपूर्ण हैं, तीन चीजें और महत्वपूर्ण हैं। जैसे एक तो पाकिस्तान, पाकिस्तान की बात किए बिना आपका राष्ट्रवाद नहीं बनता है। पाकिस्तान का मतलब वो एक वो राष्ट्रवाद को दो तरह से फ्रेम करता है। एक फ्रेम करता है एक एक्सटर्नल थ्रेट के रूप में और एक इंटरनल उसके काम आने के लिए, वो दोनों काम करता है। पाकिस्तान का अर्थ केवल एक देश नहीं होता है। पाकिस्तान का अर्थ जब आप पढ़ते हैं और सुनते हैं तो उसके दो तीन अर्थ होते हैं, खास तौर से दो तीन अर्थ होते हैं। एक अर्थ तो देश होता है और दूसरा अर्थ होता है इस्लाम, इस्लामिक देश यानी इस्लाम, और तीसरा अर्थ होता है उसको मानने वाला यानी मुसलमान। ये तीन अर्थ एक शब्द लिए रहता है। न्यूज में कभी भी आप एक बात ध्यान रखिए कि न्यूज में जब भी बात आएगी तो एक शब्द एक अर्थ नहीं रखता है, उसके भीतर तह में, उसके भीतर तह में एक वो और भी अर्थ होते हैं जो आपको गाइड करते हैं। यानी चेहरा उसका कुछ होता है, अंदर कुछ बात और भी चलती रहती है। तो ये कुल मिलाकर एक तरह से सामग्री है। और एक सामग्री है नेपाल।
नेपाल, नेपाल में क्या होता है, वो जैसे हम भाईचारा दिखाते हैं ना, भाईचारे की बात करते हैं कि कैसे हम हमारा जो एक सांस्कृतिक जो हमारा एक ए, हमारी जो एक रूपता है समाज, इस सांस्कृतिक जो हमारी एक कहली की भलमनसाहत है कि कैसे हम बहुत ध्यान रखते हैं अपने लोगों का, अपने लोगों का बहुत कैसे ध्यान रखते हैं। ये बात इस तरह से कुल मिलाकर अगर हम देखें तो ये राष्ट्रवाद की एक सामग्री ये सब है। ठीक है, अब हम बात दूसरी तरह से सोचें, दूसरी तरह से अगर हम सोचें, थोड़ा उल्टा चले हम लोग कि रोज क्या क्या ऐसा होता है जो हमारे न्यूज मीडिया में नहीं आता है, बिल्कुल नहीं दिखता है। आप खुद से सोचिए, ये वो जो छूट रहा है क्या वो राष्ट्रवाद नहीं है? और वो राष्ट्रवाद जिसके बनाने की बात, जिसकी साझा लड़ाई हम सबने मिलकर लड़ी, क्या वो छूट नहीं रहा है? तो रोजाना आप ये गौर करें कि क्या आ रहा है, उस पर तो आप गौर करते ही करते हैं, क्या क्या छूट रहा है, तब आपको ठीक ठीक समझ में आ जाएगा कि राष्ट्रवाद जो बन रहा है वो राष्ट्रवाद क्या बन रहा है, ये राष्ट्रवाद क्या है। तो जैसे आ, मैं शुरू में अपनी बात जब कह रहा था तो दो तीन बातें जो कही उसमें एक बात अभी इनकी याद आ गई मुझे, और इसी के साथ साथ मैं कल बहुत उत्सुक था, इनसे बात करते हुए आ, आ, आ रहा था तो इनसे बात कर रहा था, और मैं भी थोड़े दिनों पहले लोंगोवाल गया था तो लोंगोवाल में भी ये बात सुनने को मिली थी। तो मैं इन लोगों को बता रहा था, ये थी पूर्णिमा थी, कि कैसे पंजाब के गाँव में आजकल एक आ, मैं हालात ये देख रहा हूँ कि हर जगह छोटे मोटे मंदिर बन रहे हैं और वो सारे के सारे मंदिर प्राचीन होते हैं, सारे के सारे प्राचीन मंदिर होते हैं। तो इन्होंने किस्सा सुनाया, और वो एक किस्सा, मतलब दो किस्से हैं एक, एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। बोले कि एक जी हमारे दोस्त हैं, वो आ, कहीं हम लोग घर चले गए एक मंदिर की तरफ जिसमें कि लिखा था ये प्राचीन मंदिर। तो हम लोग गए और हम लोगों ने पूछा कि भाई ये आपका मंदिर जो है ये प्राचीन है जी, तो इसका इतिहास क्या है जी? हम तो खैर पंजाबी उस तरह से नहीं बोल पाते, सुन लेते हैं, लेकिन ये जब ये अपनी इस भाव के साथ, यहाँ के भाव के साथ जब वो व्यक्त कर रहे थे तो ज़्यादा अच्छा लग रहा था सुनने में, वो ज़्यादा कम्युनिकेटिव था। तो वो उन्होंने कहा कि साहब, मैंने उनसे पूछा कि भाई ये बताओ कि ये प्राचीन मंदिर है तो सही, ठीक है मान लीजिए बात, लेकिन इसका इतिहास क्या है? वो कहा जी ये प्राचीन मंदिर है जी। अरे भाई प्राचीन मंदिर है तो तुम इतिहास तो कुछ बताओ। अरे नहीं जी ये मानो प्राचीन मंदिर है।
ये है भयानक स्थिति। इतिहास पर बात नहीं होगी अब। ये राष्ट्रवाद की जो बात हम कर रहे हैं वो कह रहा है इतिहास पर बात मत करो, इतिहास पर बात करोगे तो हम तो कटघरे में खड़े हो जाएंगे, फंस जाएंगे हम। और ये राष्ट्रवाद तो हमको भी बनाना है और इतिहास में कहीं ये नहीं है। तो आप ये समझिए कि कितनी बड़ी योजना लेके हम चल रहे हैं कि जिसका इतिहास में कोई स्रोत नहीं है और वो राष्ट्रवाद हमको निर्मित करना है, वो बनाना है। ये एक बड़ी बात है और ये गंभीर चुनौती हमारे सामने पेश कर रही है। इसीलिए इतिहास से कतराते हैं, इतिहास पर कभी बात नहीं करेंगे। आप कभी जाइए, कोई बात कीजिए आप कि जितने भी हिंदुत्ववादी जितने भी लोग हैं इस देश में जो आज बात कर रहे हैं, एक भी ऐसा आप आप बताइए कि जिसमें आपने समाज में सुधार के लिए आपने सुधार करने की कोशिश की हो, महिलाओं को अधिकार देने से लेके, दलितों को मंदिर में बैठाने से लेके, मंदिरों में जाने से लेके, कोई एक भी ऐसा सुधार, लड़कियों की कम उम्र में शादी न हो इस पर पाबंदी लगाने की बात, जब एक भी सुधार बताइए जिसमें कि हिंदुत्ववादियों ने उसका समर्थन किया हो, उसका विरोध न किया हो। और एक भी उदाहरण बताइए जिसमें कि इस तरह का विरोध करते करते वो जो ब्रिटिश साम्राज्यवाद है उसके साथ न चले गए हों। एक भी उदाहरण बताइए आप, नहीं मिलेगा आपको। इसीलिए इतिहास में जाने से मुझे डर लगता है, मतलब मुझे, मैं हिंदुत्ववादी हूं, मुझे डर लगेगा, मैं नहीं जाना चाहूंगा क्योंकि मेरा राष्ट्रवाद फिर खतरे में। हमने तो ये योजना बना रखी है कि हमारा जो राष्ट्रवाद है वो हमको बनाना है, और हम लोग सब लोग जानते हैं कि कैसे इस उन्नीस सौ सैंतालीस से पच्चीस तीस साल पहले कैसे एक पूरी एक योजना बनती है और वो राष्ट्र के रूप में उसको प्रोजेक्ट करने की कोशिश होती है, और वही ये बात चली आ रही है। आप उस समय के जितने भी आप देखेंगे चीजें, जितने भी चीजें आप देखेंगे उस समय के सिंबल्स, वो सारे के सारे अभी अभी आपके सामने सरफेस पे हैं। वो जो राष्ट्रवाद के उस समय बहाने बने हुए थे वो आज सरफेस पे हैं, यानी सतह पर है। तो कुल मिला के ये आप को जो मैं कह रहा था इतिहास, तो ये जो पूरा न्यूज न्यूज जो पूरा मीडिया है, न्यूज मीडिया का मतलब जो पूरी इंडस्ट्रीज है जो आपको कम्युनिकेट करती है, आपकी पूरी चीजों को तय करती है एक तरह से, वो क्या कर रही है? वो ये कर रही है कि वो जो नेशन बिल्डिंग का, वो जो नेशन का जो कंस्ट्रक्ट था, नेशनलिज्म का वो जो कंस्ट्रक्ट था, आप बिल्कुल बहुत ज़्यादा माथा पच्ची करने की जरूरत नहीं, उसको केवल आप रिविजिट कर लीजिए, थोड़ा सा आप एक नज़र डाल लीजिए, आप एक नज़र डाल लीजिएगा तो आपको ये साफ साफ बात समझ में आएगी कि ये उसी नेशन बिल्डिंग का, उसी नेशनल नेशनलिज्म के बिल्डिंग का काम लगातार और लगातार कर रहा है, उसके लिए सामग्री जुटा रहा है। आज आप कहते हैं हम लोगों ने हमारे, हालांकि जिस विषय पे मैं बोल रहा हूं उस विषय पर बहुत अच्छे आपके जानकार हमारे दोस्त जसपाल सिंह हैं, बहुत अच्छा जानते हैं, बहुत अच्छी बातें इनके पास हैं। आप आप इनको सुनेंगे तो हैरान रह जाएंगे, इनको इतनी सारी बातें मालूम है और इतनी अच्छी तरह से बातें फॉर्मुलेट करके कहते हैं। इन्होंने हम लोगों ने इन, इन्होंने ही बल्कि वो किताब है एम्बेडेड जर्नलिज्म पंजाब पर, उसमें नाइनटीन फोर्टी नाइन का नाइनटीन फोर्टी नाइन का एक कोटेशन है और वो स्टेट्समैन में प्रेम भाटिया ने लिखा है, उस समय एक आर्टिकल लिखा, और वो कह रहे हैं कि कैसे उस समय सैंतालीस के तुरंत बाद की बात है, कह रहे हैं कि कैसे मीडिया में एंटी सिख सेंटीमेंट काम कर रहा है, और वो बाकायदा कोट करते हैं, कोट कर रहे हैं कि कैसे उस समय बात। तो हम अगर ये बात कर रहे हैं कि नाइनटीन एटीज़ में एटी फोर के बाद, एटी फाइव के बाद ये सब कुछ हो रहा, ये सब कहाँ, आप कहाँ अब इतिहास को छोड़ रहे हो, अतीत को छोड़ रहे हो, ये तो बहुत दूसरी बात हो गई है। ये जो बातें बाद में हुई है वो तो और दूसरी बात हो गई है। लेकिन एक सेंटीमेंट, वो जो मैं कह रहा था कि जो वो नेशनलिज्म को जो बिल्डअप कर रहे हैं, वो नेशनलिज्म का बिल्डअप वो नहीं है जो नेशनलिज्म की बिल्डिंग के लिए यानी बनाने के लिए हम लोगों ने साझा तौर पर कुछ तय किया था, वो नहीं है, वो नहीं है। ये ये जो नेशनलिज्म का की जो बिल्डिंग है वो डोमिनेंस के लिए है, इसीलिए नेशनलिज्म कंस्ट्रक्ट नहीं करना है, ये डोमिनेट करना है। डोमिनेंस मतलब आपका वर्चस्व हमको स्थापित करना है। ये उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद का जो राष्ट्रवाद है वो राष्ट्रवाद वर्चस्व का राष्ट्रवाद है, इस पर हमको वर्चस्व करना है और इसमें हिस्सेदारी हमारी सबकी तय है, उसमें मीडिया भी तय है, मीडिया की हिस्सेदारी तय है। इसीलिए आप देख लीजिए जितने भी घराने हैं मीडिया के, जितने भी घराने हैं मीडिया के, वो सारे के सारे कौन से घराने हैं? वो सारे के सारे जो कल दी फैक्ट्री के मालिक थे, आज शेयर बाजार के मालिक हैं, वही तो है, कोई फर्क नहीं है। वही लोग पहले कल कल जो फैक्ट्रियों के बड़े बड़ी फैक्ट्रियों के मालिक थे, आज वो उसके मालिक हैं। लेकिन देखिए थोड़ी सी बात अगर हम इस सेंटीमेंट को समझने के लिए यदि हम ये थोड़ा सा और अपने को ब्रॉड करें, मुझे एक उदाहरण बताइए आप इस देश में कि जो जो भी जो हमारे सामने न्यूज मीडिया है, वो न्यूज मीडिया में आप ये बताइए कि उनका दलितों के बारे में क्या रुख रहा है, दलितों के बारे में क्या सेंटीमेंट रहा है, आप पर्चे पढ़ लीजिए, शोध पढ़ लीजिए, हजारों आपको अब अब शोध मिलने लगेंगे जिसमें आपको मालूम होगा कि न्यूज मीडिया का जो रोल रहा है देश के दलितों को लेकर वो सबसे निगेटिव रहा है, वो रिफ्लेक्टिव नहीं होता है। आदिवासियों के बारे में क्या हो रहा है, आदिवासियों के बारे में क्या रोल रहा है, आप ये पता कीजिए। आपको आज मालूम है पंजाब में कि छत्तीसगढ़ में क्या हो रहा है, आपको मालूम है कि झारखंड में क्या हो रहा है, आपको मालूम है कि बिरसा मुंडा की तस्वीरें, पुरानी तस्वीरें हटाई जा रही हैं। आपको मालूम है? किसी को नहीं मालूम होगा, आपको किसी को नहीं मालूम होगा। लेकिन झारखंड में बिरसा मुंडा की वो तस्वीरें हटाई जा रही हैं। सरकार ने बाकायदा फैसला कर लिया कि बिरसा मुंडा की वो तस्वीर जिसमें वो बेड़ियों से जकड़े हुए हैं, बिरसा मुंडा कौन थे? बिरसा मुंडा थे जो अंग्रेजी जो सल्तनत थी, जो साम्राज्य था, उसके खिलाफ लड़ने वाला नौजवान, उसकी तरह का नौजवान जो आज हम लोग यहां भगत सिंह की तरह याद करते हैं, उनको भी जेल में ही मार डाला गया। लेकिन अब वो सरकार कह रही है कि बिरसा मुंडा की जो ये तस्वीरें हैं वो हमें डराती हैं, इन तस्वीरों को दूर करो। तो न्यूज मीडिया का रोल क्या है आदिवासियों के बारे में? अब तक का इतिहास देख लीजिए। न्यूज मीडिया का रोल किसान आंदोलनों के बारे में क्या रहा है, क्या रहा है आप बताइए। कोई एक बात बताए कि किसान आंदोलन जितने भी हुए पंजाब से लेकर और देश के विभिन्न हिस्सों में, एक भी किसी आंदोलन के बारे में सही राय व्यक्त की हो किसी भी न्यूज मीडिया ने, और खास तौर से उस मीडिया ने जो अपनी हिस्सेदारी इस राष्ट्रवाद में अपनी हिस्सेदारी तय करना चाहता है, उसमें आप एक भी हाउस का नाम बता दीजिए, नहीं मिलेगा आपको। मुसलमानों के बारे में क्या राय है इस न्यूज मीडिया की, क्या प्रोजेक्ट हुआ है मुसलमानों को लेकर, कश्मीर को लेकर क्या प्रोजेक्ट हुआ है, उत्तर पूर्व को लेकर क्या रुख रहा है। और मैं ये बात अपनी बात कोई नहीं कह रहा हूं, ये सारी बातें रिसर्च है, ये सारी बातें हम लोगों ने शोध में पढ़ी है, लोगों ने बताया है कि ये रुख रहा है उत्तर भारत को लेकर, ये रुख रहा है किसान आंदोलन को लेकर, सारे आंदोलनों को लेकर क्या रुख रहा है, वामपंथ को लेकर भी क्या रुख रहा है। कोई भी आप बताइए, कोई भी लेफ्टिस्ट, कोई भी जो मूवमेंट रही हो, किसी के बारे में एक अच्छी राय रखती हो? नहीं रखी है। तो कुल मिलाकर अगर आप सबको ये एक जगह इकट्ठा कर ले तो राष्ट्रवाद इन सबका, ये जो न्यूज मीडिया का जो राष्ट्रवाद है वो सबका विरोध कर रहा है, और आज वो सबसे बड़ा राष्ट्रवादी है, सबसे बड़ा राष्ट्रवादी भी है, और इस समाज के इतने बड़े हिस्से के ये खिलाफ भी खड़ा है।
ये इंटरेस्टिंग बात है कि नहीं? तो कुल कुल मिला के मैं जो ये कहना चाहता था कि ये जिस तरह से, और मैं आपको एक बात बताऊं और कि मतलब ये जो हम लोग नामी गिरामी पत्रकारों की बात करते हैं, नामी गिरामी पत्रकारों की बात, और इसमें पतवंत सिंह ने पतवंत सिंह ने अपने आर्टिकल्स, कई आर्टिकल्स में ये जो आपका पूरा दौर चला, ये जो पूरे पंजाब में आंदोलनों का जो दौर चला, उस दौरान जितने भी बड़े बड़े संपादक थे, और ख़ास तौर से टाइम्स ऑफ इंडिया का जो संपादक था गिरिलाल जैन, उनके बारे में एक विश्लेषण किया है और वो लेख छपा है, हम लोगों ने उस किताब में भी छापा है। वो बताते हैं कि कैसे कैसे ये गिरिलाल जो जैन थे उस समय, कैसे ये पूरा एक हिंदू नेशनलिज्म का कैसे ये प्रोजेक्ट जो है अपने पूरे ए, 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 उनकी जो भी प्रस्तुतियां हैं, जो भी उनके आर्टिकल्स है, जो भी उनके कमेंट्स है, जो भी उनके एडिटोरियल, कैसे उसको वो पेश करते हैं, ये बात वो ए, अपने आर्टिकल्स में बताते हैं। तो कुल मिलाकर ये जो जो ये नेशन बिल्डिंग का जो भी ए, ये जो बड़े बड़े अखबार के जो बड़े बड़े लोग आपके होते हैं, ये कोरी कोरी झूठ बात बोल देंगे आपको, कोई सच्चाई नहीं होगी, कोई उसका लगाव नहीं होगा। हम और आप मोरल वाले लोग हैं, उसमें सच्चाई ढूंढेंगे, उसमें ह्यूमनिटी ढूंढेंगे, भावना ढूंढेंगे, मानवता ढूंढेंगे। लेकिन ये जो बड़े लोग होते हैं जिनको शासन करना है, उन लोगों के भीतर कोई भाव नहीं है। अभी मैं बता रहा हूं आपको, पी एस कृष्णन एक सोशल एम्पावरमेंट मिनिस्ट्री में सेक्रेटरी थे, सेक्रेटरी लेवल के अधिकारी थे, जिनके हस्ताक्षर से देश में पिछड़ों के लिए आरक्षण लागू हुआ था। उन्होंने चार खंड चार चार किस्तों में लेख लिखा। क्या लेख लिखा? लेख लिखा कि कैसे देश के बड़े बड़े जो पत्रकार हैं, बरखा दत्त से लेके जितने भी बड़े नाम जितने हो सकते हैं, जो हमारे और आपके लिए बहुत बड़े नाम होते हैं, जिनका एक आतंक होता है, वो सारे के सारे लोग कैसे आरक्षण को लेकर झूठ बोलते हैं, गलत बातें पेश करते हैं। वो चार किस्तों में हम लोगों ने अपने मास मीडिया और जन मीडिया में उसको छापा। तो कुल मिला के मैं ये कहने की कोशिश कर रहा हूं कि जिस तरह से हम लोग ये बात आ, आ, जो जिस राष्ट्रवाद की हम लोग बात कर रहे हैं, उसका एक तरह से व्हीकल है ये ये व्हीकल है जो ये गाड़ी है, आगे यही कैरी कर रही है सारी बातों को कि हमको ये राष्ट्रवाद बनाना है। आपके आप देखिए जहां जहां क्या स्लोगन लगा था, स्लोगन लगा था हिंदी हिंदू हिंदुस्तान, प्रताप नारायण मिश्र ने ये नारा दिया। क्या वजह है, क्या वजह होती है कि जहां जहां हिंदी के अखबार गए हैं वहां वहां एक खास तरह का कॉमनल जो नेशनलिज्म है वो डेवलप हो रहा है। Punjab में हम आंकड़े देकर ये बात अगर साबित करना चाहें तो कर सकते हैं और आप भी इसकी खोज कर सकते हैं। आप पता कीजिए कि हिंदी के अखबारों का जहां इस यहां विस्तार हुआ, एक्सपेंशन हुआ है, वहां किस तरह की आइडियोलॉजी का प्रभाव बढ़ा है, आपको साफ साफ दिख जाएगा, साफ साफ दिख जाएगा किस तरह की आइडियोलॉजी का। जम्मू से इतने सारे हिंदी के अखबार निकलने लगे, क्या निकल क्यों निकलने लगे जम्मू में? जम्मू में अभी मैं हम लोग एक कश्मीर पे बोलने के लिए मैं एक कार्यक्रम में गया था, तो मुझे जम्मू में काम कर चुके एक पत्रकार से बात करनी पड़ी, मैंने की उनसे बात, तो जब उसने बताया, अपना कई तजुर्बे बताए, उसमें एक तजुर्बा उसने ये बताया, उसने एक तजुर्बा ये बताया कि एक दिन दैनिक जागरण अखबार में मीरवाइज की तस्वीर छप गई फ्रंट पेज पर। मीरवाइज का मतलब कश्मीर में जो हजरत बल है उसके सर्वे सर्वा, यानी कि एक राज्य का जो पूरा कैरेक्टर है उसके हिसाब से वो फेस है एक राज्य के, जम्मू और कश्मीर अगर संयुक्त रूप से हम देखें तो। और वो जम्मू के दौरे पर आए और उनकी एक बड़ी तस्वीर छप गई फ्रंट पेज पे, तो उसके मालिक ने क्या कहा? उसके मालिक ने कहा कि लगता है ये अखबार जम्मू से नहीं श्रीनगर से निकलता है। आप सोचिए, एक तस्वीर के छपने पर इतना रिएक्शन, एक तस्वीर के छप जाने पर इतना रिएक्शन। मैं दैनिक जागरण में काम करता था और ये बात तब की है जब ये विश्वनाथ प्रताप सिंह ने ये फैसला किया आरक्षण लागू करने का, और ये बात तब की है जब बाबरी मस्जिद के डालने की पूरी को ढाने की पूरी योजना बन रही थी उस दौर में। और मैंने हमारी मीटिंग में ये कहा गया कि अगर आप हिंदी के अखबारों में काम करते हैं तो आपको हिंदू पत्रकारिता करनी होगी। ब्लू स्टार ऑपरेशन के बाद देश के बड़े जो दो अखबार थे, जनसत्ता और नवभारत टाइम्स, उनका क्या रोल रहा, क्या एडिटोरियल लिखा गया? आनंद स्वरूप वर्मा ने इस पर लेख लिखा, अच्छा काम किया। आनंद स्वरूप वर्मा हम लोगों के वरिष्ठ हैं और उन्होंने बताया कि कैसे, और उनकी पृष्ठभूमि देखिए, प्रभाष जोशी नाम के जो संपादक थे वो जनसत्ता के संपादक थे, राजेंद्र माथुर जो कहे जाते थे कि नेहरूवादी हैं, उनके अखबार में और उन्होंने बहुत बारीकी से बात को पकड़ा कि कैसे आप कई सिंबल्स के जरिए, कई शब्दों के जरिए आप हिंदू नेशनलिज्म को वर्षों से प्रमोट करते रहे हैं। वही बात केवल ब्लू स्टार ऑपरेशन तक नहीं रही, वो और पीछे गए, एन टी रामा राव की बात करने लगे जब वो कृष्ण की तरह निकल रहा है, उस समय क्या आपने व्यक्त किया था वो बात वो बताते हैं। गिरिलाल जैन के बारे में भी आप रशियन लिटरेचर में मैंने पढ़ा, रशियन रूस से आए हुए उस समय सोवियत संघ, सोवियत संघ के जो उस समय कुछ मीडिया पर कुछ रिसर्च हुए थे, उसमें गिरिलाल जैन के बारे में उस समय बात हमने पढ़ी थी कि कैसे एक खास तरह का जो कॉमनल है, एक कॉमनल एंगल का जो है नेशनलिज्म जो है ये डेवलप करने की बात अपने एडिटोरियल्स में करते हैं। इसलिए कोई नई बात नहीं है, ये एक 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 प्रोजेक्ट के साथ ही ये पूरा सब कुछ चल रहा है। इसीलिए आप शब्दों का भी चयन देखेंगे। आप तो आज की तारीख में आज आप आतंकवादी के अलावा कोई दूसरा शब्द सुनते हैं? नहीं सुनेंगे आप। उग्रवादी, चरमपंथी, ये सब खत्म हो गए, देशद्रोही सब खत्म हो गए, अब आतंकवादी रह गया। और इनके फॉर्मुलेशन बहुत अजीब होते हैं। और इसके उदाहरण में मैं बताऊं कि कैसे ये राष्ट्रवाद निर्मित करते हैं, इसका बड़ा इंटरेस्टिंग सा है। जैसे अब इसमें प्रीतम सिंह ने एक बात कही, कैसे बात को जोड़ते हैं। प्रीतम सिंह ने क्या कहा, प्रीतम सिंह को आप लोग जानते होंगे, प्रीतम सिंह अभी ऑक्सफोर्ड में है ना, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में पढ़ाते हैं। उन्होंने पंजाब को कैसे कवर किया मीडिया ने उस समय, उसको वो डिस्क्राइब कर रहे हैं, उसका एक रिसर्च पेपर उन्होंने, उसको हम लोगों ने छापा। वो बता रहे हैं कि अजीब सी बात है, अजीब सी बात हो गई इस देश में। कह रहे थे पहले सिख जो है इस देश का नाज है, सिख जो है ये फौलाद है, देश के लिए जान दे देता है, बहुत हंसमुख होते हैं, बहुत अच्छे होते हैं, क्या क्या बातें सब लोग कहते थे। अचानक क्या हो गया, अचानक हो गया कि ये जो सिख है ये तो भाई ये तो देशद्रोही है, तो आतंकवादी है, ये तो हिंदुओं को मार रहे हैं। वो सब जगह घूम के एक माइंडसेट जो चेंज हो रहा है, उस समय वो देख के हैरान है कि कल का देशभक्त, राष्ट्रभक्त वो अचानक से आज वो देशद्रोही हो गया।
उसी में एक केस आता है, और वो केस कौन सा आता है जो मैं मतलब मैं बता रहा हूं ना कि बातें बहुत सारी है, लेकिन मैं आपको केवल उसके कुछ उदाहरण दे रहा हूं। एक सुबह सिंह का केस आता है, सुबह सिंह ना, सुबेग सिंह, सुबेग सिंह का केस आता है। अब ये सुबेग सिंह क्या थे? फॉर्मर मेजर जनरल थे और बाद में संत भिंडरावाले के साथ वो जुड़ गए। अब अब ये जो जुड़ गए, जो मैं आपको वो कहानी की बात बता रहा था, फिल्म वाली कहानी की बात, कि कहानी फिल्म में कैसे एक चीज को आप वाइप आउट कर देते हैं, खत्म कर देते हैं, तो कैसे नजरिया बदल जाए। अब ये जो मेजर जनरल हैं सुबेग सिंह, इनके बारे में कहा गया कि कैसे ये देश तोड़ने वाले लोग, कैसे ये देश को नष्ट करने वाले लोग हैं, देशद्रोही हो गए हैं। लेकिन जब ये बात कही जा रही है तो क्या क्या बात छिपाई गई। अब ये बात छिपाई ये गई कि ये जब बांग्लादेश जब बन रहा था, जब बांग्लादेश बनाया गया भारत के सहयोग से, इस देश के सहयोग से, जब वार हुआ था, तो इसमें सुबेग सिंह का क्या रोल था, ये बात एक सिरे से गायब कर दी गई, एक सिरे से बात गायब कर दी गई। तो अब वो क्या होता है कि इसका एक एक कैसे वो निर्मित होता है। जैसे आप सुनते होंगे आज की तारीख में मदरसे जो हैं वो आतंकवादी पैदा करते हैं। कल दिन क्या कहा जा रहा था, ये गुरुद्वारे जितने हैं, ये लिखा है Gurdwara are training centre for terrorist and hiding places for the criminals. ये उस समय वो कह रहे थे, आज हम मदरसे की बात करने लगे हैं। अच्छा, फिर तीसरी बात दी जी, फिर ती, ती, तीसरी बात आती है कि जो भी मूवमेंट जो भी होते हैं उसमें क्या करते हैं ये लोग कि हमेशा जो मैं कह रहा था ना कि पाकिस्तान का अर्थ एक नहीं है, पाकिस्तान का तीन अर्थ है। तो जैसे मान लीजिए कि पंजाब की बात करनी होगी हमको, तो पंजाब को कैसे हम पंजाब, पंजाब के बाद कश्मीर, कश्मीर के बाद कैसे हम पाकिस्तान, एक लिंक बनाते हैं हम। एक लिंक नहीं बनाएंगे, यानी कि पाकिस्तान नहीं आएगा, यानी कोई देश बाहर का देश, यानी देश से बाहर की जो ए, के जो सोर्सेज हैं, अगर उनको जब तक हम नहीं जोड़ते हैं तब तक वो राष्ट्रवाद नहीं बनता। और ये बहुत ही आराम से कह देते हैं, बहुत ही आराम से। हम लोग जब बहुत अर्ली एज में पत्रकारिता में आए तो हम लोगों को एक प्रचार सुनने को मिलता था। क्या प्रचार सुनने को मिलता था? नक्सलवादियों का संबंध, ये हथियारबंद नक्सलवादियों का संबंध उत्तर पूर्व के राज्यों से है, कश्मीर के राज्यों से, कश्मीर से है, और इनको बाहर से इनको मदद मिलती है।
ये बिना बाहर के मदद के वो राष्ट्रवाद वो बन ही नहीं सकता। ये इनसिक्योर करते हैं, इनसिक्योर करते हैं। मैं, होता क्या है कि जो मेजॉरिटी होती है, ये मेरा एक फॉर्मुलेशन है कि मेजॉरिटी जो होती है वो मेजॉरिटी में जब इनसिक्योर की भावना जब होती है तब मेजॉरिटी आक्रामक होती है, तब हमलावर हो जाती है। तो ये क्या करते हैं, अगर पंजाब के बारे में बात करनी है तो पंजाब के बारे में हम बात बाद में करेंगे, हम पहले पूरे देश में बात कर लेंगे, सब जगह बात कर लेंगे हम। एक पहले हम जनमानस, एक दिमाग जो है हम समर्थन जुटा लेंगे, फिर हम आएंगे पंजाब में बात करने के लिए कि पंजाब देखो तुम ये कर रहे हो, वो कर रहे हो। कश्मीर में, कश्मीर के बारे में हम लोगों को क्या बताया गया, हम लोग बचपन से बड़े हो गए, क्या बताया गया कश्मीर को लेकर? हमारे जो हिंदू परिवार है उनके बारे, उनके दिमाग में क्या बातें हैं कि कश्मीर आपका इनसिक्योर है क्योंकि बगल में पाकिस्तान है। इनसिक्योर ज्यादा क्यों हो जाता है? क्योंकि जो घाटी का जो बहुसंख्यक है वो मुसलमान है। तो वो इनसिक्योर की जो भावना होती है वो पूरे देश में वो किस तरह से वो डेवलप किया जाता है, ये एक कंटिन्यूटी में प्रोसेस चलता रहता है। ये कंटिन्यूटी में एक प्रोसेस चलता है और फिर उसमें वो एक भावना जो पैदा करता है वो फायदा अटैक का करता है। अटैक वाली जो भावना पैदा जब होती है तो वो फिर, और वो बात बारी बारी से सब जगह होगा। पंजाब के बारे में होगा तो आप उत्तर पूर्व के बारे में होगा, छत्तीसगढ़ के बारे में होगा, कश्मीर के बारे में होगा। अभी आप इन चारों राज्यों के बारे में, चार हिस्से नहीं मतलब और भी हिस्से हो सकते हैं, इन सबके बारे में अलग अलग जाके राय पूछिए लोगों से जो पॉलिटिकली इस देश को कंट्रोल कर रहा है, कल्चरली जो इस देश को कंट्रोल कर रहा है, और सोशली जो डोमिनेट कर रहा है, इकोनॉमिकली जो सबसे ज्यादा एक लीडरशिप लिए हुआ है। आप उस सेक्शन में जाके पूछिए, वहां पर एक स्टडी कीजिए और बात कीजिए कि ये जितने भी हिस्से हैं अलग अलग करके आप पूछिए सबके बारे में उनकी क्या राय है। आप ज्वाइंटली आप सबको इस पूरे इलाके को आप जितना एरिया में बता रहा हूं उसको अगर आप क्लब कर दें, एक कर दें, तब तो क्या क्या वो जो राष्ट्रवाद जो वो आपके सामने प्रेजेंट करते हैं वो क्या रह जाएगा, कितना हिस्सा उसका रह जाएगा वो। तो कुल मिलाकर ये जो ए, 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 हमको ये महत्वपूर्ण बात ये होती है कि पूरा देश यानी पंजाब के बाहर पूरा देश कैसे पंजाब को देख रहा है, ये बहुत महत्वपूर्ण बात होती है। और ये बात, ये जो पूरी मशीनरी है वो बात यही करती है कि आपको एकदम आइसोलेशन में डालती है, और वो उसका एक ही एक ही जरिया होता है, वो होता है मीडिया, मीडियम होता है। मीडिया के जरिए ही वो कम्युनिकेट करती है, मीडिया के जरिए ही वो लोगों को ये एक तरह से आपके बारे में जो भी बातें होती हैं, और बातें तो क्या होती हैं, बातें जो नहीं होती हैं वही न्यूज़ होती हैं, जो घटना नहीं होती है वो न्यूज़ होती है। और आप तो उस समय के ए, के बहुत सारे आपको उदाहरण मिल जाएंगे। जिस समय की बात मैं आपको बता रहा हूँ, जो स्टडी की बात मैं इस किताब में बता रहा हूँ, उस समय की तो इतनी बातें मिल जाएंगी, इतने ज़्यादा प्रोपेगेंडे हैं, इतने ज़्यादा कि जिसके जिसका हिसाब ही नहीं है। तो कुल मिला के ये जो पूरा ये जो पूरा राष्ट्रवाद अभी हमारे सामने जो बनाया जा रहा है वो सोसाइटी में डोमिनेट करने का है। इसीलिए आप देखिए ना, बहुत सारी चीज़ें हम कितनी ईजिली ले लेते हैं। कोई भी एक कार्यक्रम आप बताइए जो बिना हिंदू कर्मकांडों के, हिंदुत्ववादी जो कर्मकांड होते हैं उनके बिना कर्मकांडों के कोई भी एक पुल का, कोई एक भी किसी भवन का, किसी भी एक कोई भी ऐसी जगह का कोई ए, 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 उसकी जो शुरुआत होती हो वो नहीं होती है। कोई भी एक ऐसा बताइए, बहुत ही आराम तरीके से आप ए, ए, हमारे जो हुक्मरान हैं उनको आप आराम से देख लेंगे कि आप इस तरह के काम कर रहे हैं, कोई क्वेश्चन नहीं उठना है, अब कोई क्वेश्चन नहीं उठना है। तो कुल मिलाकर ये जो लगातार बातें जो हमारे सामने आ रही हैं, वो हम अगर ये सोच रहे हैं कि ये जो पूरा जो राष्ट्रवाद है, ये राष्ट्रवाद कोई हमारी साझा लड़ाई का एक राष्ट्रवाद है, वो तो नहीं है। वो लड़ाई हमेशा वो डोमिनेंस का डोमिनेंस डोमिनेट करना है इस सोसाइटी को, इसकी इसका ये एक राष्ट्रवाद है। और पहले एक बात और बता दूं, मजेदार बात, कि देखिए पहले कोई अखबार राष्ट्रीय अखबार नहीं होता था, कोई अखबार राष्ट्रीय नहीं होता था। पंजाब से निकलने वाला भी अखबार राष्ट्रीय था, जो बंगाल से निकल रहा है और पंजाब बंगाल के किसी जिले से निकल रहा है, अगर पुरुलिया से निकल रहा है तो राष्ट्रीय ही अखबार था। उसमें राष्ट्रीय बात नहीं लिखी जाती थी, वो राष्ट्रीय होता ही होता था। केवल राष्ट्रवादी बात जो करते थे वो जानते हैं कौन करता था? वो करता था पांच जन, वो करता था राष्ट्रवादी पत्रकारिता की बात, और कोई किसी को जरूरत ही नहीं थी।
क्योंकि ये माना गया था कि हमको हम हम बाकी लोगों ने ये एक उनके भीतर ही बात ये रची बसी थी कि हमको एक कैसे देश का समाज का निर्माण करना है। ये कह रहा था कि नहीं, राष्ट्रवाद जो हमारा है वो बिल्कुल अलग है और हमको एक राष्ट्रवादी पत्रकारिता को कैसे डेवलप करना। और आज आप देखिए कि पांचजन्य के कितने संस्करण हो गए हैं, हर जगह आपको पांचजन्य दिखाई देगा। और अब तो नेशनल डिबेट में ही वो बात आने लगी है कि कैसे प्राइम टाइम में कि कैसे, थोड़ा पानी हमको दीजिए, थोड़ा नॉर्मल पानी मंगा लीजिए, तो कैसे ए, ए, ये जो राष्ट्रवाद है वो कितना ज़रूरी है। और उसकी कुछ बहस मैं आपको यहाँ पर आपको दिखाऊंगा। उस समय क्या लिखा जाता था उस समय देखिए, जैसे कि पिछले हमारे पहले जो वक्ता थे वो भी बता रहे थे, राष्ट्रवादी मुसलमान, उस समय की जो भाषा थी उसमें लिखा जाता राष्ट्रवादी मुसलमान। क्यों भाई? क्योंकि वो जो कह रहे हैं कि बैड मुस्लिम और गुड मुस्लिम मुस्लिम वो बैड मुस्लिम और गुड मुस्लिम का जो पूरा कंसेप्ट आज नया नहीं है, वो उसी समय से चला आ रहा है। हम मैंने आपसे बार बार कहा है कि कोई हम नई बात नहीं देख रहे हैं, बस वो सतह पे बात आ गई है, सारी पुरानी बातें हैं। राष्ट्रवादी मुसलमान लिखा जाता था। अब राष्ट्रवादी मुसलमान का क्या मतलब हुआ? जो यहाँ के डोमिनेंस को स्वीकार करता हो वो मुसलमान अच्छा माना जाता है। जो रामायण का तर्जुमा उर्दू में कर दे वो अच्छा मुसलमान माना जाएगा, उसकी फ्रंट पेज पे खबर आ जाएगी, उसको भाईचारे वाला मान। आप जैसे ही पॉलिटिकली असर्ट करते हैं, राजनीतिक रूप से जैसे ही असर्ट करते हैं, आपका सारा संबंध खराब हो जाता है। पॉलिटिकली असर्ट किया तो आप जो सिख राष्ट्रवादी थे अब वो सिख राष्ट्रवादी नहीं रह जाएंगे आप आप तो फिर तो वो आप अलगाववादी हो गए। पॉलिटिकली असर्ट असर्ट करना, पॉलिटिकली आप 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 चाहते हो कि हम अपनी बात को कहें, ये एक्सेप्टेबल नहीं है। ये जब भी बात आएगी तब आप हमेशा, आपके लिए एक ही भाषा है, वो है अलगाववाद। अलगाववाद, अलगाववाद किससे अलगाववाद? ये जो पूरा बहुमत है, ये जो बहुसंख्यक है, वो कह रहा है हमसे अलगाववाद। उस अलगाववाद को वो आपके, उसको फिर उस अलगाववाद को फिर वो पूरे इंटीग्रिटी से, अखंडता से, राष्ट्रीय एकता अखंडता से उसको जोड़ते हैं और फिर उसको एक एक राष्ट्रीय, एक देशव्यापी प्रॉब्लम के रूप में खड़ी कर कर और फिर वो पूरे एक तरह से आपको पूरे देश के जनमानस को आपके खिलाफ वो खड़ा कर देते। ये एक प्रैक्टिस है।
तो कुल मिलाकर ये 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 जितनी बातें, एक और इंटरेस्टिंग बात है, जिस तरह से अखबार जो यूज करते हैं, अखबार अलग अलग क्षेत्र के लिए अलग अलग सामग्री के जरिए राष्ट्रवाद को निर्मित करते हैं। आपको एक बात और मालूम होनी चाहिए, और मेरे ख्याल से आप बहुत सारे लोगों को मालूम होगी, हमारे यहाँ जो मिलिट्री का जो पूरा कंसेप्ट है, जो सैन्य का विजातीय यानी कि जो गैर जातीय जो सेना होगी वो भेजी जाती है अलग अलग इलाकों में। यानी नागालैंड में जो सेना भेजी जाएगी वो नागालैंड और उत्तर पूर्व में भेजी जाएगी, जो सिख जाएंगे, सिख को भेजी जाएगी। हमारे एक वाइस चांसलर थे, ए, मैं एक एक यूनिवर्सिटी में पढ़ाने गया था, वहाँ के वाइस चांसलर पहले पुलिस के अधिकारी थे और वो बता रहे थे कि कैसे आप उत्तर पूर्व के राज्यों में कैसे एक सिख रेजिमेंट को, सिख रेजिमेंट के लोगों को भेजा गया। तो आप देखिएगा कि अलग अलग कोनों में, अलग अलग क्षेत्रों में जो उस क्षेत्र के नहीं हो, उससे अलग जाति के लोग हों, उसका कैसे इस्तेमाल करते हैं। तो ये एक तरह से पूरी एक स्ट्रेटजी एक काम करती है इन तमाम इस राष्ट्रवाद को, जो राष्ट्रवाद जो बहुत छोटे से थोड़े से लोगों का राष्ट्रवाद है, उस राष्ट्रवाद को बड़ा बनाए रखने के लिए कैसे वो पूरी स्ट्रेटजी बनी हुई है, इसको मुझे लगता है कि हम सबको समझने की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। और उसके बाद जो मैं एक ख़ास तौर से आपको बात ए, मैं एक उदाहरण देना चाहता हूँ कि कैसे एक एक दिमाग बना दिया जाता है, कैसे एक दिमाग बनाया जाता है कि आप पहचान ही खो देते हैं। मतलब एक पहचान आपको, मतलब जो माइनॉरिटी जो होते हैं सोसाइटी में, उनकी पहचान की कोई का कोई मतलब ही नहीं रह जाता है। जैसे एक अभी राजस्थान में घटना हुई, कोटा में क्या घटना हुई थी, इस्लाम में कोई एक त्यौहार आता है, इस्लाम का एक त्यौहार आता है, जिस त्यौहार में एक पर्व आता है जिसमें कि जो इस्लाम को मानने वाले लोग हैं वो इस्लाम का झंडा अपने घरों पे लगाते हैं। बहुत सारे लोग जो हिंदुत्ववादी हैं वो अपना झंडा लगाते हैं, लेकिन दिक्कत क्या हो गई कि वो इस माहौल में वो झंडा लगाया गया और वो इस्लामिक झंडा था, लेकिन हमारी हमारी जो हम बहुसंख्यक हैं, हमारी हमारी दृष्टि क्या हो गई है, हमारी दृष्टि ये हो गई है कि हम तो इस्लामिक झंडे में और पाकिस्तानी झंडे में फ़र्क ही नहीं कर सकते।
फर्क ही नहीं कर सकते। हमारा दिमाग बन गया है इस तरह का। तो क्या हुआ कि हमने क्या लिख दिया कि कोटा में मुसलमानों के घरों में पाकिस्तान का झंडा लहराया। और पाकिस्तान का झंडा यानी इस्लाम का झंडा वो पाकिस्तान का झंडा हो गया। पाकिस्तान का झंडा एक राष्ट्र है, वो देश है, एक उसका झंडा है भाई। इस्लाम का झंडा अलग है, हर धर्मों का अपना एक पताका है, उसमें इस्लाम का भी है। लेकिन चूंकि एक इस तरह का पूरा हमने जो सिंबल्स जो बना रहे हैं हम, वो सिंबल्स इतने ए, इस तरह के वो सिंबल्स हैं कि आपको दूसरे सिंबल्स के जो फर्क हैं उन सारे सिंबल्स को वो गड़बड़ कर देते हैं। तो इस तरह से वो ये बड़ी चर्चित घटना उस समय हुई। तो ये छोटी छोटी बातें हैं जो बहुत बारीकी से अपना रोल प्ले करती हैं। और मैं आपको एक बात और इंटरेस्टिंग बात बता रहा हूं कि देखिए, बहुत डेडिकेशन होता है, ये जो नेशनलिज्म है इसमें बहुत डेडिकेशन है। ये जो हमारे और आपके बीच में बनाया जा रहा है, क्या डेडिकेशन है। एक घटना मैं आपको सुना रहा हूं, और ये घटना आज की नहीं है, ये लगभग चालीस साल पुरानी घटना है। चालीस साल नहीं, तीस तीस साल, उन्नीस सौ नब्बे से पहले की घटना है। ये उन्नीस सौ नब्बे पहले का एक किस्सा है। पाकिस्तान में हिंदू महिलाओं के साथ अत्याचार शीर्षक से समाचारों समाचार पत्रों में एक सामग्री प्रकाशित हुई। गौर से सुनिएगा। लेकिन यह सामग्री नवभारत टाइम्स के लखनऊ संस्करण में किन्हीं कारणों से नहीं छप सकी। दूसरे दिन उस अखबार के संपादक दूसरे दिन उस अखबार के संपादक नंद किशोर त्रिखा ने दफ्तर पहुंचने पर सबसे पहले यह पूछा कि वो सामग्री क्यों नहीं छपी थी। पाकिस्तान में पाकिस्तान की जो अल्पसंख्यक हैं उनको अल्पसंख्यक नहीं कहा जाता है, उनको हिंदू कहा जाता है। क्यों भाई? आप कहिए, वहां का वो अल्पसंख्यक है, आप अल्पसंख्यक कहिए, लेकिन नहीं, आपको तो यहां के लोगों को एड्रेस करना है और यहां आपका एक टास्क है, तो आप बार बार लिखेंगे पाकिस्तान में हिंदू दर्जी की हत्या, हिंदू प्रोफेसर की हत्या, अत्याचार, हिंदू महिला पर अत्याचार, इस तरह की चीजों को आप लिखते हैं। तो उस समय क्या हुआ कि संपादक जब आया दफ्तर और पहुंचा और उसने कहा कि ये क्या बात है, खबर वो क्यों नहीं छपी। अब सोचिए कितना इंपॉर्टेंट है उसके लिए खबर, कितना महत्वपूर्ण है। तो बताया गया कि ठीक है, पाकिस्तान की खबर थी, नहीं छपी, बहुत सारे मैटर आ गए थे। नहीं, उसने क्या कहा, सामान्य सा कारण यह था कि खबरों की ढेर में वह सामग्री नहीं जा सकी। तब संपादक ने दूसरे दिन दूसरे दिन उस सामग्री से कुछ पंक्तियां निकाली। जैसे ये अखबार होता है ना, अखबार मान लीजिए चार पेज के है ना, तो अब अंदर समाचार ये छापना है, तो अंदर समाचार की हम यहाँ पर चार लाइनें छापते हैं, तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट होता है, ये पहले पेज पे। तो उसने क्या किया कि दूसरे दिन आया और दो दिन पहले की खबर, पहले उसने अंदर जो पेज कल जो खबर छापने जा रहा है पाकिस्तान वाली, उसके पहले पहले पेज पे उसने उसकी चार लाइनें छापी और खेद जताया और खेद जताया। तब संपादक ने दूसरे दिन उस साम, उस सामग्री से कुछ पंक्तियां निकाली और उसे पहले पेज पर इस सूचना के साथ छापा कि समाचार को पृष्ठ संख्या पांच पर देखे और यह खबर कल किन्हीं कारणों से नहीं छप सकी थी। इस तरह से एक एक शब्द के लिए, एक एक खबर के लिए आपको ये अलर्टनेस मुहिम, ये जो मुहिम है वो कैसे काम करती है। और ये लगातार मैं पढ़ रहा था आनंद बाजार, आनंद बाजार पत्रिका का, आनंद बाजार पत्रिका में समर सेन नाम के एक संपादक थे, अच्छे संपादक थे, वो बार बार कह रहे थे अपने मालिकों को कि आप जो पूर्वी पूर्वी पाकिस्तान की कुछ खबरें आ रही हैं, सिक्सटीज की बात है, आप इसको मत छापिए, इसलिए कि उसका कोई फायदा नहीं हमारे देश में, लेकिन अशांति फैल जाएगी, हमारे देश में बंगाल में एक कॉम्युनल डिवीजन हो जाएगा। आप तो एक नेक आदमी की तरह बात कर रहे हैं, एक नेक संपादक की तरह बात कर रहे हैं कि यहाँ डिवीजन हो जाएगा, ये ये हो जाएगा। संपा उसने कहा मालिक ने ऐसी तैसी तुम्हारी, तुम जाओ यहां से। और उसने पूरे पूरे पेज की सामग्री, पूर्वी पाकिस्तान की सामग्री पश्चिम बंगाल में छापी, वहां के रीडर्स के लिए छापी। और हालात ये हो गए कि वहां जो कॉरेस्पॉन्डेंट थे, कॉरेस्पॉन्डेंट का फिर बयान आया कि हम जो खबरें लिख के देते हैं आजकल, वो खबरें उसमें से मैक्सिमम खबरें अब छपनी बंद हो गई हैं। एक डायरेक्शन चला गया, एक डायरेक्शन जाता है कि हमको इस इस तरह की खबरें आपको, टाइम खत्म हो गया होगा तो मैं ख़त्म करूंगा अभी। तो मैं मैं दरअसल दो तीन बातें और मुझे कहनी है, मैं कह लूँ क्योंकि मुझे थोड़ा सा लोभ है। मैं दो तीन बातें ये कहना चाहता हूँ कि अभी दो तीन बहस चल रही थी और नेशनलिज्म पर, और आप लोग उसको अगर देखना चाहें तो दूरदर्शन की बहस, एन डी टी वी की बहस और राज्यसभा की बहस, इसको आप देखिए कि जो नेशनलिज्म को लेकर और ख़ासतौर से मीडिया को लेकर जो बहस हुई है वो क्या बहस हुई है, उसमें आपको साफ साफ पता चल जाएगा कि कौन कहाँ खड़ा है और किस तरह के राष्ट्रवाद की बात कर रहा है। उसमें एक जो बहुत मार्केबल जो बात है जो मैं आपको ज़रूर ये बताना चाहूँगा कि जैसे ये जितने शब्द हैं हमारे सामने आजकल जो हम लोग बात करते हैं आतंकवाद या जो भी जितने भी तरह के शब्दों का इस्तेमाल करते हैं, उसके बारे में जो आ, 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 कहा जाता है, और ये बात आ, जैसे हम लोग कहते हैं पीस प्रोसेस, पीस प्रोसेस ही किसकी भाषा है? ये क्या पत्रकारिता की भाषा है? नहीं, ये आर्मी की भाषा है। जैसे हम कहते हैं टेररिस्ट, ये क्या पत्रकारिता की भाषा है? नहीं। हम कहते हैं हमारी सेना, क्या ये पत्रकारिता की भाषा है? नहीं, ये पत्रकारिता की भाषा नहीं है। ये सब अभी डेवलप हुए हैं। जितने भी तरह के शब्दों का आप इस्तेमाल देखते हैं वो सारे के सारे शब्द हमारे नहीं हैं, यानी कि पत्रकारिता के शब्द नहीं हैं, वो स्टेट के होते हैं शब्द, जिनको कि हम बरतते हैं, जिनको कि हम इस्तेमाल करते हैं। और ये बात लास्ट में ये मैं कहना चाहता हूं कि दरअसल ये पूरा एक जो ग्लोबल जो पूरा फिनोमेना बना हुआ है, ये दरअसल उसका हिस्सा है। एक बात आप लोग को जरूर ये बात समझनी पड़ेगी, ये जो पूरा ग्लोबल बना है। और ये बात मैं कुछ रेफरेंसेस के साथ आपको बताना चाहता हूँ कि ये केवल इंडिया में ही नहीं, ये जो राष्ट्रवादी जो ये पत्रकारिता है, इसका जो लगातार हम आक्रमण देख रहे हैं, जिस तरह से ये डेमोक्रेटिक तमाम वैल्यूज को, अब जैसे आप कह दीजिए आज जुडिशियल किलिंग, जुडिशियल किलिंग आप कह देंगे तो आपकी क्या हालत आज हो जाएगी। आप कैसी बात करते हैं, जुडिशियल किलिंग होती है, आप न्यायालय को कटघरे में खड़ा कर रहे हैं, आप इस तरह की बात आप कर नहीं सकते। तो यानी कि जो भी डेमोक्रेटिक जितने स्पेस थे, जो भी स्पेस हो सकते, वो सारे के सारे स्पेस इस नेशनलिज्म का एजेंडा है कि सारे के सारे स्पेस को हम लोग खत्म कर दे, वाइप आउट कर दे। और ये बात ये बात चली आ रही है तब से जब से वाटरगेट कांड आपने सुना होगा। वाटरगेट कांड अमेरिका का हुआ और उसके बाद आपको वियतनाम युद्ध का हुआ। इसमें जितने भी तरह की जो समय की जो पूरी पत्रकारिता थी, उस समय एक लोग पत्रकारिता की अपनी एक भाषा और अपना एक दृष्टिकोण सामने आता था। लेकिन ये बाद में नाइनटीन सेवेंटी सिक्स के बाद नाइनटीन सेवेंटी सिक्स के बाद ये बात नाइनटीन सेवेंटी सिक्स में बल्कि मैं कहूँ कि घटनाएं होने लगी, छिटपुट छिटपुट घटनाएं अमेरिका में भी दिखाई देने लगी, जिसमें कि एक एक न्यूयॉर्क टाइम्स के संवाददाता थे रेमंड बोनकर। रेमंड बोनकर को इसलिए निकाल दिया गया कि वो उन्होंने कहा कि ये जो अमेरिकी सेना से, सैनिक की मदद से अल सल्वाडोर में की सेना ने एक शहर में कत्लेआम मचाया, और ये बात उन्होंने सामने ला दी, और जैसे ही ये बात आई उनको बाहर निकाल दिया गया। तो इस तरह की कई घटनाएं आ रही थी, लेकिन ये इसने बाद में ये शेप लेना शुरू किया कि नहीं, अब जो ये पूरी जो स्टेट को जो चुनौती मिल रही है इसको कैसे हम, तो निक्सन के समय में ये बात तय हुई एक तरह से। लेकिन बाद में दो हज़ार एक में जब अमेरिका में ये जो घटना हुई, अमेरिका में जब ये ट्विन टावर के ट्विन टावर टावर पर जो हथियारबंद एक कार्रवाई हुई, उसके बाद से पूरे के पूरे वर्ल्ड में ये एक तरह से फिनोमेना एक दिखाई दे रहा है हर जगह। वो इंडिया में भी ये बात उसी तरह से हमारे सामने आई है कि कैसे एक ख़ास तरह की ये पत्रकारिता को, एक ख़ास तरह की भाषा को, और वो जो ख़ास तरह की पत्रकारिता और ख़ास तरह का आ, आ, का जो पूरा एक राष्ट्रवाद है, उसके साथ कैसे हम इसको क्लब करें और कैसे उसको निर्मित करने में, कैसे उसको बनाने में उस पूरी भाषा और पूरी पत्रकारिता को हम ए, को बरतें, ये एक योजना उस समय से ये ज़्यादा एग्रेसिव हुई है, ज़्यादा शेप लेने लगी है, जो आज हमारे बीच में कई रूपों में सामने आ रही है। आपने मुझे सब सुना, समय दिया, बहुत बहुत धन्यवाद।